चतुर बीरबल में आज की कहानी है राख पत और रखा पत एक बार दिल्ली दर्वार में बैठे हुए बादिशा अकबर ने अपने नवरतनों से पूछा भई यह बताओ सबसे बड़ा पत यानी शहर कौन सा है पहले नवरतन ने कहा सोनी पत दूसरे नवरतन ने कहा हुजूर पानी पत सबसे बड़ा पत है तीसरे नवरतन ने लंबी हाकी नहीं जनाब दलपत से बड़ा पत और कोई दूसरा नहीं है चोथे नवरत्न ने अपना राग अलापा सबसे बड़ा पत तो दिल्ली पत यानी दिल्ली शहर है बीरबल चुपचाब बैठे हुए सारी बाते सुन रहे थे अकबर ने बीरबल से कहा तुम भी कुछ बोलो बीरबल ने कहा सबसे बड़ा पत है राख पत और दूजरा बड़ा पत है रखा पत अकबर ने पूछा बीरबल हमने सोनी पत, पानी पत, दल्ली पत सब पत सुन रखे हैं पर राख पत, रखा पत किस शहर के नाम है बीरबल बोले हुजूर राख पत का मतलब है मैं आपकी बात रखो और रखापत का मतलब है आप मेरी बात रखो यह मेल जोल और प्रेम भाव जिस पत में नहीं है उस पत का क्या मतलब है प्रेम भाव है तो जंगल में भी अंगल है और प्रेम भाव नहीं तो नगर भी नरक का द्वार है अक्पर बीर्वल की बातों को सुन कर बहुत खुश हुए और उन्हें क्रई इनामों से नवाजा